अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम कंप्यूटर पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप अपनी बुक देख लीजिए, आपकी बुक का नाम है कंप्यू ब्रेन। तो सबसे पहले हम इसका कंटेंट ओपन करते हैं और देखते हैं आपका सिलेबस क्या है एस ए वन का। तो कंटेंट खोलिए जल्दी से, कंटेंट ओपन करिए और कंटेंट में देखिए हमने चैप्टर वन कराया था आपको, टेस्ट में जो आया था आपका पी ए फर्स्ट में, ठीक है। और अब जो ये पी ए का सिलेबस हो गया, ठीक है, ये हमारा पी ए का हो गया। अब एस ए वन में यानी हाफ आपका जो हाफ ईयरली होगा उसमें एक दो तीन चार, ये चार चैप्टर आएंगे, जिसमें से हम एक चैप्टर हम करा चुके हैं और ये आपका टेस्ट में भी आ चुका है, मतलब आपको ये याद होगा। अब आपको क्या तैयार करना है, third, second, third and fourth, ये तीन चैप्टर और तैयार करने हैं, फिर ये चारों चैप्टर आपके हाफ ईयरली एग्जाम में आएंगे। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया है। आज करेंगे हम पार्ट नंबर टू स्टार्ट, यानी chapter number two uses of computer, page number nine, ठीक है। कंप्यूटर के इस्तेमाल देखेंगे हम, कहाँ कहाँ उसके इस्तेमाल होते हैं। तो पेज नंबर नाइन ओपन करिए। यहाँ पर क्या लिखेंगे, पार्ट टू लिख लिए बच्चों, क्योंकि हमारा पार्ट टू में है। पार्ट वन में हमने चैप्टर फर्स्ट किया था, यहाँ पर लिखिए पार्ट टू। फिर लिखिए डेट, डेट किस दिन की लिखेंगे, डेट उस दिन की लिखिएगा जिस दिन ये वीडियो यूट्यूब पर अपलोड हो जाती है। जिस दिन ये वीडियो यूट्यूब पर अपलोड हो जाएगी उस दिन की यहाँ पर आपको डेट लिखनी है। यूज़ ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर का इस्तेमाल, चैप्टर का नाम ही यही है। Hi kids, I believe I believe you might have seen a computer which is an electronic device. ये कह रहे हैं हाय बच्चों, आपने देखा, आ, मुझे इतना भरोसा है, मतलब ये बुक कह रही है आपसे कि हेलो बच्चों, आ, मुझे पता है कि आप लोगों ने कंप्यूटर कहीं ना कहीं तो देखा होगा, जो कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, जो कि एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। In this lesson I will teach you difference between human being and computer and its use at various places. तो इस चैप्टर में मैं आपको बताऊंगा, मतलब ये चैप्टर कह रहा है आपसे, ये बुक कह रही है कि मैं इस चैप्टर में आपको क्या-क्या पढ़ाऊंगा। मैं आपको ये बताऊंगा कि इंसान और कंप्यूटर में क्या फ़र्क है, अलग मतलब उन दोनों में, दोनों में डिफरेंसेस क्या हैं, और ये बताऊंगा कि कंप्यूटर के हम अलग-अलग जगहों पर क्या-क्या इस्तेमाल करते हैं, कंप्यूटर को अलग-अलग जगहों पर कैसे इस्तेमाल करते हैं। पहला हमारा यहाँ से स्टार्ट होता है chapter. There are devices, they make our task easy. In the same way the computer is also an electronic device which assist us in our task smartly. ये कह रहे हैं हमारे ज़िंदगी में बहुत सारे डिवाइस हैं, जैसे अगर हम कहीं मसाला पीसना चाहते हैं या जूस निकालना चाहते हैं तो जल्दी से हमने जूसर लिया या मिक्सर लिया, जल्दी से पीस लिया, तो उससे हमारा काम आसान हो गया। अगर हम मसाला ऐसे ही हाथ से पत्थरों पे पीसेंगे तो बहुत टाइम लगेगा। तो क्या हुआ, मिक्सचर आने की वजह से हमारा काम आसान हो गया, ठीक है। अगर हमें बहुत दूर जाना है, ये समझ लो चार किलोमीटर पाँच किलोमीटर जाना है, पैदल जाएंगे तो आधा एक घंटा लग जाएगा, मगर अगर हमारे पास बाइक है, कार है तो हम जल्दी पहुंच जाएंगे, तो इससे भी हमारा काम आसान हुआ। तो ये कह रहे हैं बहुत सारे ऐसे डिवाइसेस हैं जिससे हमारा काम आसान होता है।
जिससे हमारा काम आसान हो जाता है। In the same way the computer is also an electronic, electronic device which assist us in our task smartly. इसी तरह से जो कंप्यूटर है वो भी एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का मतलब जो इलेक्ट्रिसिटी से चलता है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस मतलब जो इलेक्ट्रिसिटी से चलता है, जो बिजली से चलता है, ठीक है। तो कंप्यूटर भी एक ऐसी बिजली से चलने वाला डिवाइस है जो कि हमारे बहुत सारे कामों में मदद करता है, स्मार्टली काम करता है, ठीक है, हमारे बहुत सारे काम आसान करता है। इट कैन परफॉर्म, अभी कह रहे हैं इट कैन परफॉर्म, वो क्या क्या कर सकता है, क्विकली, इजीली, नीटली। वो हर काम जल्दी क्विकली कर सकता है। क्विकली मतलब जल्दी कर सकता है, इजीली मतलब आसानी से कर सकता है, नीटली मतलब सफाई से कर सकता है, ठीक है। अगर मैंने आपसे कहा कि आपको पाँच शीट दी मैंने और पांचों शीट पे आपको क्या बनाना है, एक ये बना, मैं आपसे कह रहा हूँ आपको पांचों शीट पे एक ट्री बनाना है, तो आप पेड़ बनाएंगे पांचों शीट पे, तो पांचों शीट पे अलग-अलग साइज़ का हो जाएगा, बिल्कुल सेम, बिल्कुल एक जैसा डिट्टो नहीं बना पाएंगे। मगर अगर हम कंप्यूटर पे एक बार बना दिया तो उसकी हम ज़ीरोक्स निकाल लेते हैं इजीली और सारी की सारी सेम होती है और जल्दी भी बन जाती है। तो इसी तरह से वो क्विकली भी बनाता है, इजीली भी बनाता है और नीटली यानी सफाई से बनाता है, ठीक है। कोई भी काम करना होगा अगर कंप्यूटर पर हमें तो वो आसानी से करेगा, जल्दी करेगा और साफ़ सुथरा करेगा। The computer executes it, uh, its task like us. जो कंप्यूटर है वो अपना काम, अपना काम जो उसका टास्क होता है, उसका जो मकसद होता है, उसका जो काम दिया जाता है वो हमारी तरह ही पूरा करता है। But in some ways it perform better than us, let us learn how. मगर कुछ त-, जैसे हम लोग, हमें कोई काम दिया, जैसे आपके घर वालों ने, आपकी मम्मी ने कहा बेटा जाओ मार्केट से मा-, सब्जियां ले आओ, तो आप जाके सब्जी लेके आएंगे ना। आपने क्या किया, आपने अपने बड़ों का जो आपने मम्मी, आपने अपने मम्मी का ऑर्डर फॉलो किया, आपने मम्मी ने, आपके मम्मी ने आपको ऑर्डर दिया जाइए सब्जी लेके आइए, तो आप जाएंगे सब्जी लेके आएंगे, ठीक है। तो आप अपनी मर्जी से कुछ और नहीं खरीद के लाएंगे, जो आपके घर वाले कहेंगे वही खरीद के लाएंगे। इसी तरह से हम कंप्यूटर पे जो काम करना चाहते हैं तो हम उसे ऑर्डर देते हैं। जैसे हम गूगल पे कुछ सर्च कर रहे हैं, जैसे हमने सर्च किया कोई मूवी सर्च की, जैसे डोरेमोन की मूवी सर्च की, तो वो डोरेमोन की ही मूवी निकाल के देगा, कोई और मूवी नहीं निकाल के देगा। तो ये दोनों काम हम भी और इंसान भी और कंप्यूटर भी एक ही तरह से काम करता है। But in some ways it perform better than us, let us learn how. मगर कुछ जगहों से, कुछ तरीकों से ये हमसे अच्छे तरीके से काम करता है। कैसे, अब ये पढ़ते हैं। The computer can function at rapid speed. क्यों? क्योंकि कंप्यूटर जो है रैपिड स्पीड, रैपिड मतलब तेज़, स्पीड मतलब रफ्तार। कंप्यूटर जो है अपना काम तेज़ रफ्तार से कर सकता है। अब जैसे कि मुझे पाँच लेटर लिखने हैं, मुझे पचास लेटर लिखने हैं, तो मैं पचास के पचास लेटर बार बार लिखूंगा, पहले एक लिखूंगा, फिर दो लिखूंगा, फिर तीन लिखूंगा, ठीक है। और अगर मुझे कंप्यूटर पे मैं अगर करने बैठूं तो कंप्यूटर पे बस एक बार हमें टाइप करना है, उसके बाद पचास बार उसे कॉपी करना है, पचास के पचास मुश्किल से पाँच मिनट लेगा और आराम से निकल के आ जाएगा।
तो ये तेज़ काम करता है कंप्यूटर इसी वजह से। और दूसरा क्या है, we take a lot of time to complete a job work. अगर हमें कोई अपना जॉब वर्क करना है तो हम काम जब करते हैं तो हम काफ़ी देर लगा देते हैं, मगर जो कंप्यूटर होता है वो तेज़ स्पीड से करता है। हम जो करते हैं वो लेट स्पीड से करते हैं, हल्के हल्के काम करते हैं। The computer can remember several things. Computer बहुत सारी चीज़ें याद रख सकता है। आपने देखा होगा अपने कंप्यूटर के अंदर हम फ़ोटोज़, वीडियोज़, एल्बम्स और यहाँ तक कि गाने, वीडियो, मूवी और पुराने रिकॉर्ड सब कुछ स्टोर कर लेते हैं। जैसे स्कूल के अंदर पुराने से पुराने बच्चों के नाम अगर आप ढूंढना चाहें तो कंप्यूटर के अंदर मिल जाएंगे, मगर अगर हम कंप्यूटर का यूज़ ना करें तो हमें कैसे याद रहेगा कि कौन सा बच्चा किस क्लास में है। इतने सारे बच्चे होते हैं स्कूल में, तो इसीलिए कंप्यूटर क्या करता है, उसे सारी चीज़ें याद रहती हैं। रिमेंबर मतलब याद रखना, ठीक है। We, we may forget many things, और हम फॉरगेट मतलब भूल जाता, भूल जाते हैं। We may, we may forget many things, हम बहुत सारी चीज़ें भूल सकते हैं। मे मतलब सकते, कैन और मे का मतलब सेम होता है, ठीक है। मे मतलब सकते, we may forget many things, हम बहुत सारी चीज़ें भूल सकते हैं। जैसे आपके घर वालों ने कहा सारे सामान दे दिया, आपके घर वालों ने ये लिया ना, हो सकता है आप तीन चार सामान भूल गए क्या लाना था, मगर अगर कंप्यूटर पे हम कोई काम करते हैं तो हम, हमारा कंप्यूटर कोई चीज़ भूलता नहीं है, सारा रिकॉर्ड अपने अंदर रखता है, ठीक है। तो ये हम में और कंप्यूटर में फ़र्क आ गया। फिर क्या है, the computer does not have feelings but it can have sensor. Computer के अंदर कोई फीलिंग नहीं होती मगर उसके अंदर सेंसर होता है। मतलब हमें जो हम उसे टास्क दे रहे हैं उसे कैसे पता चल रहा है कि यही काम करना है, तो उसके अंदर कोई फीलिंग नहीं है, उसके अंदर कोई समझ नहीं है, मगर उसके अंदर ऐसा सेंसर होता है जिससे वो पता कर पाता है कि हमें ये काम करना है। We do have feeling and emotions, और हम लोगों के पास क्या है, फीलिंग्स हैं और इमोशंस हैं हम लोगों के पास, ठीक है। The computer does not commit error, computer कभी एरर नहीं करेगा। जैसे हमने कहा सिक्स सिक्स द थर्टी सिक्स, तो ये हमेशा सही काम करके देगा। अगर हमने जैसे कहा six into six equal to, तो वो आंसर देगा थर्टी सिक्स, सही आंसर देगा। अब अगर हम अपनी बात करें तो वी कैन कमिट एरर, जैसे यहाँ पर लिखा है four four into twenty four ninety six, या five plus five plus two, या five plus five plus two कितना हुआ, टेन हुआ, प्लस टू ट्वेल्व हो गया, माइनस थ्री कितना हुआ हमारा, फिर माइनस टू तो सेवन नहीं होगा। तो हो सकता है हम अगर कैलकुलेशन कर रहे हैं या कोई काम कर रहे हैं हम गलत कर दें, मगर कंप्यूटर कभी गलत काम नहीं करेगा, ठीक है। कंप्यूटर डजेंट कमिट एरर्स। फिर अगला क्या है, the computer can perform various types of work simultaneously, और कंप्यूटर बहुत अलग-अलग तरीके के काम एक ही टाइम पे एक ही बार में कर सकता है। जैसे हम उस पर गाने भी सुन रहे हैं, नोट भी बना रहे हैं, और एक जगह हम, अ, गाने सुन रहे हैं, एक जगह हम जो है उस पर कोई टाइपिंग कर रहे हैं, या हो सकता है गेम खेल रहे हों, या हो सकता है हम कोई वीडियो देख रहे हों, या कोई, अ, अपना रिजल्ट बना रहे हों, कुछ भी कर रहे हों, मतलब एक ही टाइम में हम अलग-अलग काम कर सकते हैं। We can Not perform various types of work simultaneously. मगर अगर हम कोई एक ही टाइम में खूब सारे काम करना चाहें तो परफॉर्म नहीं कर सकते। ठीक है, हम क्या कर सकते हैं, एक टाइम में एक ही काम कर सकते हैं। अब जैसे हम कंप्यूटर पे कोई काम कर रहे हैं, यहाँ पर ये दिखा रहे हैं इन पे कॉल आ गई, तो कॉल आ गई तो हम बात कर रहे हैं, कॉल करने के लिए तो हम कंप्यूटर पे रुकना पड़ेगा, वरना हम हो सकता है गलती कर दें। ठीक है, तो एक टाइम में हम तीन चार काम नहीं कर सकते, मगर कंप्यूटर एक ही टाइम में साइमल्टेनियसली एक ही वक्त में कई काम कर सकता है। The computer becomes tired but refreshes soon. जो कंप्यूटर होता है वो थकता भी है अगर कभी भी, तो वो थकता तो है मगर वो जल्दी ही रिफ्रेश हो जाता है, दोबारा तैयार हो जाता है काम करने के लिए। But we get tired after finish a lot of work. और हम लोग जब थकते हैं, कब थकते हैं हम लोग? काफ़ी जब हम ज़्यादा काम कर लेते हैं तब थकते हैं। ठीक है, फिर हम थोड़ा सा रेस्ट लेते हैं, फिर हम भी ठीक हो जाते हैं। मगर कंप्यूटर जब थकता है तो वो रिफ्रेश हो जाता है जल्दी, और हम लोग कब थकते हैं? हम जब ज़्यादा काम कर लेते हैं तब थकते हैं। फिर the computer and its uses. अब कंप्यूटर और उसके यूजेस, उसके यूज़ क्या हैं, उसे हम इस्तेमाल कहाँ कहाँ करते हैं। पहला क्या है, at present computers are use in each office and department. आजकल के ज़माने में हम कंप्यूटर कहाँ यूज़ करते हैं? हर ऑफिस में और हर डिपार्टमेंट में आपको कंप्यूटर देखने को मिल जाएगा। हर जगह पर, हर ऑफिस में, हर हर डिपार्टमेंट में आपको कंप्यूटर के यूजेस मिल जाएंगे। Let's learn how they assist us in various areas. आप चलो पढ़ते हैं ये हमारी कैसे असिस्ट करते हैं, कैसे हमें सहारा देते हैं, कैसे मदद दे करते हैं अलग-अलग एरियाज़ में, अलग-अलग जगहों पर। पहला है कंप्यूटर एट होम। अगर हम घर पे बात करें तो घर पे कैसे हम यूज़ करते हैं कंप्यूटर को, कंप्यूटर कैसे मदद करता है हमारी घर पे। The computer assist us in making design. घर पे हम डिज़ाइन बनाने के लिए यूज़ करते हैं। इन लर्निंग वर्ड्स, कुछ भी पढ़ने के लिए यूज़ करते हैं। इन रीडिंग स्टोरीज, स्टोरीज पढ़ने के लिए घर पे हम यूज़ कर सकते हैं। In listening to poem, poem सुनने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। इन वॉचिंग फिल्म, और हम फिल्म भी देख सकते हैं, मूवीज़ भी देख सकते हैं घर पर। ठीक है, कंप्यूटर इन अवर स्कूल, अगर हम स्कूल में बात करें तो कंप्यूटर पे हम क्या-क्या काम करते हैं स्कूल के अंदर। तो पहला यहाँ पर दिया है in our school the computer assist us and our teacher in different manner they help. ये कह रहे हैं हमारे स्कूल में जो कंप्यूटर में कंप्यूटर है वो हमारे साथ-साथ हमारे टीचरों की भी मदद करता है अलग-अलग कामों में, अलग-अलग जगहों पर। कैसे? They help in teaching our lesson. हमारे लेसन को टीच करने में टीचर की कैसे मदद करता है? टीचर हमें पढ़ाते हैं कंप्यूटर पे, तो उससे मदद हो गई टीचर की। In making data sheet and report card, हमारा जो रिपोर्ट कार्ड, हमारा जो रिजल्ट बनता है या हमारा डेटा शीट बनती है वो कौन बनाता है? टीचर बनाते हैं, तो उनके टीचर की मदद हो गई। In maintaining records of students name, address etcetera, और जो स्टूडेंट्स के नाम हैं, उनके रिकॉर्ड हैं, उनका एड्रेस है, उनका फ़ोन नंबर है, वो सारी चीज़ें कंप्यूटर में नोट करके रखते हैं टीचर। ठीक है, स्कूल वाले। तो ये सारी चीज़ें स्कूल में हम ऐसे यूज़ करते हैं। फिर क्या है, कंप्यूटर इन ऑफिसेज। ऑफिस में हम कैसे यूज़ करते हैं कंप्यूटर को? Computer assist in maintaining account. Office में अकाउंट को मेंटेन करके रखने में कंप्यूटर हमें मदद करता है। फिर in writing letters and drafting other document, लेटर राइट कर, लेटर लिखने में और कोई भी डॉक्यूमेंट हमें ड्राफ्ट करना है तो उसमें हम कंप्यूटर का यूज़ करते हैं ऑफिस के अंदर। फिर in sending and receiving mail, computer का हम ऑफिस में कैसे इस्तेमाल करते हैं, जैसे एक ऑफिस में दूसरे ऑफिस में मेल भेजना है या वहाँ से हमारे पास मेल आ रहा है, तो क्या हुआ, सेंडिंग और रिसीविंग मेल्स, मेल सेंड करने में और रिसीव करने के लिए भी हम कंप्यूटर का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट पेज ओपन करिए। कंप्यूटर इन शॉप्स, दुकान पे हम कैसे यूज़ करते हैं कंप्यूटर का। Computer assist in generation generating bill with the name of item. अगर हम शॉप या मॉल की बात करें तो कंप्यूटर हमें कैसे मदद करता है। अगर हमें बिल बनाना होता है तो कंप्यूटर का यूज़ करते हैं। ठीक है, जैसे कि अगर हमने लिखा पाँच किलो, पाँच किलो चावल, पाँच किलो दाल, सारी चीज़ें सब नाम के साथ हम कंप्यूटर पे उसका बिल बनाते हैं। In maintaining records of the product in the shop, shop के अंदर, दुकान के अंदर क्या-क्या सामान है, क्या-क्या प्रोडक्ट है, वो सारा रिकॉर्ड रखना, तो उसके लिए भी मेंटेन, रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए हम कंप्यूटर को यूज़ करते हैं दुकान में। कंप्यूटर इन हॉस्पिटल्स, हॉस्पिटल में हम कैसे यूज़ करते हैं बच्चों कंप्यूटर को। Computer assist in diagnosis patients, जो डायग्नोसिस पेशेंट्स होते हैं उसमें मदद करता है कंप्यूटर। ठीक है, मतलब जो डायग्नोसिस के मरीज़ होते हैं, डायग्नोसिस क्या होता है या आप सर्च कर लीजिएगा, वैसे तो आप आगे ही पढ़ेंगे ये सारी चीज़ें, बस इतना समझ, समझ लीजिए जो मरीज़ होते हैं उनके लिए। In maintaining records of all the patients, जितने भी मरीज़ हैं उनका रिकॉर्ड बना के रखना कि कौन सा मरीज़ अभी भर्ती हुआ है, कौन सा मरीज़, अ, की छुट्टी हो गई है, कौन सा मरीज़ ठीक हो गया है, किस मरीज़ को कौन सी बीमारी है, किस मरीज़ को किस टाइम इंजेक्शन देना है, ये कौन सी तब, अ, बीमारी है उसे। ठीक है, इन माइनर और मेजर ऑपरेशंस या छोटे या बड़े ऑपरेशन में हम यूज़ करते हैं कंप्यूटर को। ठीक है, जैसे कंप्यूटर में हम देखते हैं कि जैसे अब यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं कुछ हड्डियाँ दिख रही हैं यहाँ पर। ठीक है, तो हम एक्सरेज में यूज़ करते हैं, ऑपरेशंस में यूज़ करते हैं, बहुत सारी चीज़ों में यूज़ होता है कंप्यूटर हॉस्पिटल के अंदर। फिर क्या है, कंप्यूटर इन बैंक। अब बैंक में हम कंप्यूटर का कैसे इस्तेमाल करते हैं। Computer helps in maintaining account of money, पैसे का अकाउंट मेंटेन करके रखना, हिसाब बना के रखना, इस पर ही हम कंप्यूटर का यूज़ करते हैं। In issuing bank draft, bank draft issue, bank draft issue करना है, हमें लागू करना है तो उसके लिए हम कंप्यूटर की हेल्प लेते हैं। In withdrawing and deposit money, पैसे जमा करने के लिए या निकालने के लिए भी हम कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, फिर क्या है, computer in airport and railways station. अब कंप्यूटर जो है वो एयरपोर्ट और रेलवेज स्टेशन पे कैसे इस्तेमाल होता है। ठीक है, एयरपोर्ट पे हम कैसे इस्तेमाल करते हैं या हम रेलवेज में रेलवे स्टेशन पे कैसे इस्तेमाल करते हैं। Computer assist in booking ticket, railway में या एयरपोर्ट की बात करें तो वहाँ पर हम कंप्यूटर किस लिए इस्तेमाल करते हैं, टिकट को बुक करने के लिए। ठीक है, टिकट को बुक करने के लिए। फिर in informing the arrival and departure time of rail trains and aeroplanes, और ट्रेन के आने का यानी अराइवल एंड डिपार्चर और जाने के समय बताने के लिए हम यूज़ करते हैं। ठीक है, किसमें कि हम जैसे किसी को इन्फॉर्म करना है कि इस समय का ट्रेन आएगी, इस समय ट्रेन जाएगी, इस समय एरोप्लेन, अ, लैंड करेगा, इस समय टेक ऑफ करेगा, ये सारी चीज़ें भी हम कंप्यूटर्स के ज़रिए ही बताते हैं। ठीक है, तो ये हमारे बच्चे यहाँ पर रीडिंग ख़त्म। अब एक्सरसाइज देखते हैं।
मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पहले देखते हैं। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको किसमें करनी है? बुक में करनी है। हमारा क्या है फिर क्वेश्चन आंसर, तो ये हमें कॉपी में करनी है। मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ इन कॉपी। बाकी आपको किसमें करना है? सिर्फ और सिर्फ answer the following question copy में करना है। बाकी आपको ये जो भी कुछ है आपका सब, ये ट्रू फॉल्स और ये फिर write the names of any five, ये सब क्या है बुक में ही रहने देना है, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से। Who can't, can not या कांट कमिट एरर, कौन गलतियाँ नहीं करता? इंसान, ह्यूमन बीइंग कहते हैं इंसान, या एनिमल जानवर, या कंप्यूटर। कौन गलतियाँ नहीं करता है? कंप्यूटर। जो आप उससे सवाल पूछेंगे वो वही आंसर देगा, कभी गलती नहीं करेगा। तो ये क्या हो गया इसका? कंप्यूटर थर्ड इसका हो गया ए का। बी क्या है? Who becomes tired but refresh soon, कौन थक जाता है मगर जल्दी रिफ्रेश हो जाता है, मतलब तैयार हो जाता है, मतलब ये कह रही है उसकी थकान दूर हो जाती है। कौन है वो? कंप्यूटर। थकता है तो वो जल्दी रिफ्रेश हो जाता है। फिर सी क्या है इसका? In a shop a computer is use for, दुकान में हम कंप्यूटर को किस लिए यूज़ करते हैं? मेकिंग पिक्चर, मेकिंग बिल या मेकिंग रिपोर्ट कार्ड। तो हम पिक्चर बनाने के लिए नहीं यूज़ करते, ना ही रिपोर्ट कार्ड बनाने के लिए यूज़ करते हैं, हम बिल बनाने के लिए यूज़ करते हैं दुकान में कंप्यूटर का। तो लिख लिए मेकिंग बिल, यहाँ पर आप टिक कर दिए। हेडफोन इज़ यूज्ड फॉर, जो हेडफोन होता है वो किस लिए यूज़ करते हैं? हियरिंग वॉइस, आवाज़ सुनने के लिए। तो आवाज़ सुनने के लिए तो हम यूज़ करते हैं, मगर सेंडिंग सिग्नल, सिग्नल सेंड करने का मेन मकसद होता है इसका। तो इसका आंसर हो गया सेंडिंग सिग्नल्स, ठीक है। वॉचिंग मूवी नहीं, वॉचिंग के लिए नहीं है, तो आप क्या करेंगे? सेंडिंग सिग्नल्स। अब आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन देखते हैं। तो ये हमें कॉपी में करना है, तो अभी इस हम इसके लिए कॉपी ओपन करते हैं, ठीक है। तो मैं कॉपी ओपन कर लेता हूँ, आपको आंसर दिखाता हूँ उसके। यहाँ पर क्या लिखेंगे आप? Part 2 बुक कॉपी में अपने बीच में जैसे मैंने लिखा है सेम बिल्कुल। यहाँ पर चैप्टर 2, फिर इस पर अंडरलाइन, इस पर भी अंडरलाइन, फिर यूज़ ऑफ कंप्यूटर, ठीक है, यूज़ ऑफ कंप्यूटर चैप्टर का नाम, हमारे कंप्यूटर इसका चैप्टर का नाम क्या है देखिए, यूज़ ऑफ कंप्यूटर, चैप्टर का नाम क्या है? यूज़ ऑफ कंप्यूटर। तो हमने ये सिंपल नाम लिख दिया है यहाँ पर और इसे अंडरलाइन कर दिया है। फिर हेडिंग डालेंगे, क्वेश्चन नंबर 2 है हमारा ये, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। यहाँ पर मैंने लिख लिया answer the following question. Question number first उतारिए, question number A, how is computer useful in life, computer हमारी ज़िंदगी में कैसे यूजफुल है। तो मैंने यहाँ पर क्वेश्चन उतारा है, देखिए how is computer useful in life, question mark लगा के एक लाइन छोड़ी है। उसके बाद लिखा है answer number A, in our school the computer assist us and our teacher in different manner, they help in teaching our lessons, ठीक है। ये पूछें स्कूल में कैसे यूजफुल है, तो स्कूल में ही तो बता रहा हूँ मैं। They, they help in teaching our lessons and making data sheets and report cards. It is also used for maintaining record of student. यहाँ तक हमारा क्या हो गया, आंसर नंबर ए कंप्लीट हो गया, ठीक है बच्चों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाता हूँ, question number B, how is computer useful at home, घर पर हम कंप्यूटर का कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसका भी आंसर मैंने लिखा है, पहले मैंने क्वेश्चन उतारा, देखिए how is computer useful at home, question mark लगा के एक लाइन छोड़ के लिखेंगे हम।
The computer is useful at home in making designs, in learning words. उसके बाद देखो यहाँ पर हमारा आंसर अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, नेक्स्ट पेज पे है। इन लर्निंग वर्ड्स के बाद यहाँ पर and in reading stories and in watching films. यहाँ पर हमारा आंसर नंबर 2 कंप्लीट हो गया, मतलब आंसर नंबर बी कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर सी क्या है यहाँ पर देखिए, what are the main features of computer, computer के मेन फीचर्स क्या हैं। तो यहाँ पर मैंने क्वेश्चन उतारा, देखिए question number C, what are the main features of computer, answer C लिखा है the main feature of computer are input and output, ठीक है। फिर सेकंड हो गया इसका, मतलब एक पॉइंट ये हो गया फर्स्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट हो गया computer is very fast in executing our work, they save our energy and time. ये हमारा क्या हो गया यहाँ पर आंसर कंप्लीट हो गया, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर डी दिखाता हूँ मैं आपको, क्वेश्चन नंबर ई है, डी है हमारा, write any two differences between a computer and a human being. Human being इंसान और कंप्यूटर के बीच में दो डिफरेंस बताओ कि दोनों में चीज़ें क्या-क्या अलग हैं। तो मैंने यहाँ क्वेश्चन उतारा है, देखिए question number D, write any two differences between a computer and a human being, full stop लगा के आंसर नंबर डी लिखा मैंने। पहला है यहाँ पर हमारा पहला difference, the computer can function at rapid speed but we take a lot of time to complete a job. Computer जो है वो तेज़ काम कर सकता है मगर हम हल्के काम करते हैं। फिर दूसरा पॉइंट है इसी का, देखिए यहाँ पर आप पहला देख लिए, फिर मैं नेक्स्ट दिखाता हूँ। यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट हो गया, फिर इसका सेकंड पॉइंट नेक्स्ट पेज पे है बच्चों। दूसरा पॉइंट है इसका, दूसरा difference, the computer can remember several things but we may forget many thing. Computer जो है सारी काफ़ी चीज़ें याद रख सकता है मगर हम भूल सकते हैं, फॉरगेट मतलब भूलना। फिर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, question number E, write any two uses of computer. Computer के दो इस्तेमाल बताने हैं, तो ये तो बहुत ही आसान है, तो मैं बुक में कॉपी में दिखाता हूँ। Question number E, write any two uses of computer, उसके बाद एक लाइन छोड़ के आंसर नंबर ई। पहला यूज हमारा ये हो गया, पहला वन लिख के करेंगे वन पॉइंट। पहला यूज क्या है, computer help in maintaining account in bank, bank में अकाउंट मेंटेन करने के लिए हम कंप्यूटर को यूज़ करते हैं। दूसरा क्या है, it helps in booking ticket and airport at airport and railway station. Railway station और एयरपोर्ट में हम टिकट बुक करने के लिए इसे यूज़ करते हैं। तो ये हमारा क्या हो गया, आंसर नंबर सी हो गया, पहला और दूसरा इसका। अब क्वेश्चन नंबर देखिए एक बार आप देख लिए, ठीक है, आपको अब नज़र आ रहा होगा। अब देखिए, अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाता हूँ। क्वेश्चन नंबर एफ क्या है यहाँ पर, how is computer known as device. Computer को हम डिवाइस क्यों कहते हैं, क्यों कहते हैं डिवाइस? देखिए मैं यहाँ बताता हूँ। क्वेश्चन नंबर एफ का answer, how is computer known as device, question mark लिखिए, answer number F, there are devices they make our task easy, कई डिवाइसेस हैं जो हमारे काम आसान करते हैं। In the same way the computer is also an electric device. इसी तरह से कंप्यूटर भी एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। क्यों? क्योंकि ये हमारा काम आसान करता है बहुत ज़्यादा स्मार्टली। ठीक है, device which may assist us in our task smartly. तो ये हमारा यहाँ पर answer the following question complete हो गया। मैं आपको एक बार सारे आंसर दिखा दे रहा हूँ, आप एक बार देख लिए। Part 2 लिखकर, चैप्टर नंबर 2 लिखकर, यूजेस ऑफ कंप्यूटर लिखकर, question answer the following question heading लिखकर, फिर क्वेश्चन 1 ये रहा, how is computer useful in school, फिर इसका आंसर पूरा यहाँ तक। ठीक है बच्चों, ये ज़्यादा, ज़्यादा बड़ा नहीं है, मैंने मोटा मोटा बड़ा बड़ा लिखा है इसलिए आपको लग रहा है। ठीक है, ये मुश्किल से 2-3 लाइन का आंसर है बस। फिर क्वेश्चन नंबर बी देखिए, how is computer useful at home, पूरा यहाँ से लेकर नेक्स्ट पेज तक, वर्ड्स तक लिखने के बाद नेक्स्ट पेज तक, यहाँ तक, फिल्म्स तक। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सी है, पूरा आंसर लिखा है देखिए। फिर क्वेश्चन नंबर डी देखिए, फिर नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर डी का आंसर यहाँ खत्म है। फिर क्वेश्चन नंबर सी है पूरा, ये देखिए। मैं आपको दोबारा दिखा रहा हूँ कि अगर नहीं देख पाए हो, आपको साफ ना दिखाओ तो आप दोबारा देख लीजिए, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर एफ यहाँ पर कंप्लीट। फिर ये हमारी यहाँ पर एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई बच्चों। सिर्फ और सिर्फ आपको कॉपी में क्या करना है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन मैंने यहाँ लिख दिया है कॉपी, ये आपको मैंने करा दिया, ठीक है। ये बुक में ही करना है, बुक में ही रहने दिए इसे। अब मैं नेक्स्ट पेज दिखाता हूँ आपको, next exercise, write true, T for true statement and F for false statement. जितने भी फॉल्स स्टेटमेंट हैं, यहाँ पर गलत स्टेटमेंट है, उन्हें हमें एफ लिखना है, उसके आगे जो गलत सही है वो ट्रू लिखना है। पहला क्या है हमारा, A, a computer can have sensor, computer के पास सेंसर है, यस कंप्यूटर के पास सेंसर है, तो हमने यहाँ क्या लिखा, true, T. B part, a computer is an electronic machine, computer क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, हाँ कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, इलेक्ट्रिसिटी पर चलता है, तो इसे हमने टी कर दिया, ट्रू कर दिया। A computer memory is very short, computer की मेमोरी याददाश्त उसकी बहुत छोटी होती है, नहीं, कंप्यूटर की याददाश्त बहुत बड़ी होती है, उसमें हम सालों साल तक चीज़ें रख सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें रख सकते हैं, तो ये क्या हो गया, फॉल्स, इस पर आप लिख लिए एफ। चौथा है हमारा D, a computer has feeling like the human being, human being इंसान की तरफ कंप्यूटर के पास भी फीलिंग है, नहीं, कंप्यूटर के पास कोई फीलिंग नहीं है, तो ये क्या हो गया, फॉल्स। फिर हमारा ई है, a computer can draw pictures of animal etcetera, computer क्या, हम कंप्यूटर पे हम पिक्चर बना सकते हैं जैसे जानवरों की और भी चीज़ों की, यस बना सकते हैं, तो ये क्या हो गया, ट्रू। फिर फोर है हमारा, write the name of any five places where computer is use, कोई पांच जगहों के नाम बताओ जहां पर कंप्यूटर का हम इस्तेमाल करते हैं। पहला क्या है हमारा, शॉप, फिर एट होम घर पर, आवर स्कूल हमारे स्कूल में, बैंक्स में और हॉस्पिटल्स में। तो ये हमारा क्या हो गया, शॉप, होम, स्कूल, बैंक और हॉस्पिटल, ये हमारा हो गया आंसर कंप्लीट। यहाँ पर ये एक्टिविटी आपको करनी नहीं है, ये कंप्यूटर पर करने जाने वाली एक्टिविटी है, कंप्यूटर है नहीं तो आप करेंगे नहीं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, look at the picture, tick the things which we can do in our life but not in our computer. ये तीनों पिक्चर देखो बच्चों और ये बताओ ऐसा कौन सा काम है जो हम कंप्यूटर पे कर सकते हैं, मतलब जो कंप्यूटर पे हम नहीं कर सकते वो वाला हमें काम बताना है।
तो हम चैटिंग विद फ्रेंड, फ्रेंड के साथ चैट किस पे करते हैं, कंप्यूटर पे करते हैं, तो ये नहीं बताना हमें। Jumping from up to down, नीचे से ऊपर कूदना, तो ये तो हम कंप्यूटर पे नहीं करते हैं, तो इस पर हमें टिक करना है, इस पर आप टिक कर दिए। फिर printing report card, report card अगर हमें प्रिंट करना है तो ये हम कंप्यूटर पे करते हैं। तो हमें कौन सा बताना है, जो हम काम which can do in our life, हमने ज़िंदगी में जो अपने करते हों कंप्यूटर पे ना करते हों, तो ये दोनों काम कंप्यूटर पे करते हैं, ये वाला नहीं करते हैं, तो इस पर हमें टिक करना था, ये हमारा टिक कर दिया हमने। तो यहाँ हमारी एक्सरसाइज सारी कंप्लीट हो गई, आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो यहाँ हमारा चैप्टर कंप्लीट। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम।